Chhatrapati Shivaji Maharaj का जीवन प्रेरणा से भरा हुआ है। उनके जीवन से सभी को सीख लेने की जरूरत है, खासकर बच्चों को, जो कि आगे चलकर अपने भविष्य का निर्माण करेंगे। इसी धारणा को ध्यान में रखकर आनंदम बाल गोकुलम ने विशेष कार्यक्रम का आयोजन किया, जिसमें अभय मांडके काका ने बच्चों को शिवाजी की कहानी सुनाई, जिसे उपस्थित बच्चों ने बड़े ही ध्यान से सुनी। इसी पर देखिए रिपोर्ट। इंदौर में आनंदम बाल गोकुलम संस्था ने एक अनूठा आयोजन किया। इस आयोजन के जरिए उपस्थित बच्चों और अभिभावकों को वीर शिवाजी के जीवन से रूबरू करवाया गया। कार्यक्रम का आयोजन राजेंद्र नगर में संपन्न हुआ। इस कार्यक्रम में आनंदम बाल गोकुलम के कार्यकर्ता एवं अभिभावक उपस्थित थे। कार्यक्रम के विषय में जानकारी देते हुए आनंदम बाल गोकुलम संस्था से जुड़ी श्रीमती मीनाक्षी नवाथे ने बताया कि आनंदम बाल गोकुलम एक बच्चों का संस्कार केंद्र है। यह वर्ष शिवाजी के राज्याभिषेक का तीन सौ पचासवां वर्ष है। इस अवसर पर आनंदम बाल गोकुलम के बच्चों को शिवाजी की कहानी सुनाई गई। इस अवसर पर बच्चे जीजाबाई और शिवाजी और देशभक्तों की वेशभूषा में नजर आए।
नमस्कार, मैं श्रीमती मीनाक्षी नवाथे विगत पाँच वर्षों से अपना यह आनंदम बाल गोकुलम बाल संस्कार केंद्र निःशुल्क बच्चों को प्रशिक्षण देने का कार्य करता है। भारतीय संस्कृति से परिचित करवाने का हमारा मूल उद्देश्य है और इस वर्ष की विशेषता है कि इस वर्ष अपने ब्रांच की, अपने केंद्र की छः ब्रांच खुल चुकी है और वहाँ के बच्चे भी यहाँ पे कार्यक्रम प्रस्तुत कर रहे हैं। और इस वर्ष की थीम हमने गोकुलोत्सव कार्यक्रम छत्रपति शिवाजी महाराज का जो तीन सौ पचासवां ये वर्ष है वो अपन उसके ऊपर आधारित ही एक गोकुलोत्सव कार्यक्रम अपन आयोजित कर रहे हैं।
शिवाजी महाराज के जीवन चरित्र को सुनने के बाद बच्चों ने भी अपने विचार साझा किए और उनके विचारों पर चलने का संकल्प लिया। Bureau report, M P news, Indore.